तो आज का topic हमारे पास जो है editing गए है जिसको बोलते है data handling अगर आपके बाद कोई data है तो इसको किस तरीखी सब handle करोगे आज का topic यह है तो data handling से पहले हम कुछ और करते हैं जैसे कि यहाँ पर आपके कुछ नंबर से एक तो इस पर डबल क्लिक करो गोए ते आटो फिर हो जाता है मतलब कि जितना कॉलम की साइज आपको इस पर चाहिए डेटा को विज्वल करने के लिए उतना ही कॉलम की साइज रखता है बाद बाकी को छोट अगर देता हो फिर यहाँ पर अगर मुझे इस पर सम लगाना है तो मैं इक्वल सम लिखता हूँ इस तरीके से फिर स्लेक करके एंटर मानना पड़ता है अगर बास यहाँ पर यह रखिए ए का कमांड बना हुआ है यह आपको आटो सम है इस पर अल्ट इक्वल अगर आप करते हो तो अट्मेटली आपका रेंज पकट लेता है और सम का फिर लगा लेता है अल्ट इक्वल या फिर आप इस पर क्लिक कर देता है सम के अलावा कुछ और चाहिए आपको यहाँ पर आपको अबरेज है यह अबरेज निकाल देगा count number, number count कर देगा, maximum minimum इसके लाबा कोई और function चाहिए तो more function पर क्लिक करोगे और हाँ से आपको मिल जाएगा ठीक है, लगी basically जाता है इस sum के लिए करते है, लगी यह series चलता है अगर मैंने सब्सक्र को delete कर दिया, हाँ पर blank कर दिया अब मैं आपके alt equal praise करता हूँ, तो जहां तक series break हो रही है उससे पहले तक कहीं है sum लगेगा उससे आगे का sum नहीं लगेगा ठीक है तो यह आपका जो है वो और function है, फिर आता आपका fill बेसिकलिए माल लीजे कि यहां पर कुछ numbers या कुछ भी text कोई value आपने type कर रखा है अब same है आपको नीचे तक copy paste करना है तो generally आप का करते होंगे control C, फिर नीचे तक select करके control V करते हो लेकिन for example कि मुझे एक और तरीका इसमें है इसको select किजिए, नीचे तक select किजिए और control D कर दीजिए तो ज़िए फिल लाउंग ठीक है साइड में चाहिए, तो control R fill right, क्योंकि यहां से होता है fill down, control D right, control R बाकि left opt के लिए आपको खुछ से manual करना पड़े है इसके कोई formula नहीं है फिर से बारी आती है series की fill series आपको sequence लिए यहां पर कोई number लिखने है तो कैसे लिखते हो one two लिखके, फिर दोनोंको select करके drag कर देते हो sequence बनता है लेकिन अगर आपका sequence बनाना है एक particular number तक ही तो इसको selection कीजिए और यहां पर 3 यहां पर step value और यहां पर डालिए कि मुझे चाहिए 10 तक तो 10 तक का ही बनाएगा बाकि को blank छोड़ देगा इसमें अगर step आप चाहती हो कि नहीं मुझे एक का नहीं दो का step चाहिए तो हर odd number यहां पर दिखेगा और अगर आप में कोई stop value नहीं डाला तो जहां तक selection है तो हां तक चला जाएगा ठीक है तो यह होता है linear होता है कि increasement अगर हम growth की बात करें तो multiplication अगर मैं 2 कर दूँ तो multiply करेगा 1 को 2 से multiply किया 2 को 4 से 4 को 2 से हर number में हर result के अंदर 2 multiply कर दो चला जाएगा भिकाजी समझना है आपको 5 को 5 को 2 को 4 5 को 3 को 1 जाएगा 5 को 5 को 5 को 2 वहाईगा 5 को 2 को 3 को 5 को झाल हलो सुन पारे हैं मुझे आप मुझे लागा कि आप नहीं सुन पारे हो तो आप ग्रोथ समझ में आके ग्रोथ कैसे क्या करता है हाँ हाँ बिल्कुल फिर इसमें आता है आपका डेट अगर मैंने यहाँ पर डेट लिखा और इसको सिक्वेंसली चाहिए तो आप नीचे तक ड्राइग कर दोगे तो आजाता है तो अगर सिंकल एके डेट चाहिए तो को दिक देट डॉब कर दोगे लेकिन इसके बीच में आपको चाहिए कि अब स्टाडे संडे रहा है सिप मंडे टूर फ्राइडे का डेट आ है तो आप वीग डेपे जाए और नोके कीजिए तो स्टाडे संडे आपका नहीं आए सेम इसी तरह स्रीच पे आप मंध पर जाएए तो मंध ली और यह आपका यह ली तो आटमेटिक आपको सिक्वेंस बनके आ जाएगा करने की ज़रूत नहीं है आपको आटो फिल जिसे आप डबल क्लिक करते है वह आटो फिल हो जाता है भासराट नहीं है क्लम्ड इसके लिए कोई सॉटकॉट होता है ना सब करसर रखते हैं के जाए कि shortcut क्या है इसके लावा इसका का लिस्ट चाहिए आपको आपने keyboard का F1 प्रेस कीजिए और सर्थ में जाके सर्थ कीजिए shortcut ओके यहाँ पर आपको keyboard shortcut करें फंक्शन्स की यह रहाए अपको सारे की shortcuts जितने भी shortcut कि हैं सभ यहाँ यहाँ है निल जाएंगे ऑगे थैंक्यू चलिए आगे बढ़ते हैं इसके बाद इसमें आता है एक रोस बॉर्क सीट यह इंपोर्टेंट है जैसे इसके अंदरे पांच सीट्स है मैं यहाँ पर नीम लिखना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ कि ने पांचों सीट्स पर कॉपी पेस्ट करना है तो आप एक पर कॉपी करोगे और वन बाई वन करके पेस्ट करोगे सब के तो बग अक्सेट्स क्या होता है कि आप उसको स्लेक कर लिजिए और सिट के साथ लास बाद बाद क्लिक कर लिजिए तो आपका सारा हालाइट हो जाएगा और साथ में उपरा आपका ग्रूप का लगा हुआ जाएगा अब मैं कंट्रोल वी करूंगा तो हर सीट में आप देखोगे कि पेस्ट होगा करोगे जब आपको कुछ सेलेक्टेट चाहिए तो पर करना चाहता हूँ अगर सारे करना है तो सिट के साथ सेलेक्शन सेलेक्शन साथ कंट्रोल के साथ आपका हुआँ बिल्कुल से मिल्कुल मेथ राएगा तो पूरा कवसकती अभी कंट्रोल खाल सकते हैं अभी कट्धों कि यह सिवाई यह अच्छा आप्शन है चलिस के बारे में देखते हैं अलो हां एंटर कि कसका जिश्का का जिश्का कि पांड़ी से यापो क्या चोटे में लेंगे मुझे पास एक मिट एक मिट िऴरी level कि आप मुझे रिरी धाम चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें, अमाल नहीं धा कि आज इस तरह से नाम लिखा हुआ है, लकिन आपको एक ही सेल के अंदर लिखना था इस तरीके सी, जैन, एक ही एक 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 कॉन्टनेट करना पड़ेगा, तो आपको एक ही एक कॉन्टनेट करने की जरुदत नहीं है, इसको आप बढ़ा कीजिए, ठीक है, और इसको select कीजिए, और आपका जो सलसल लास्ट में जो command है, justify का, उस पे click कर देगा, justify क्या करेगा आपका, कि एकठ्था सबको space से कर देगा, फिर इसमें comma लगाना है, तो space को replace कर लीजिए comma से, जिस फॉर्माट में अभी हैं, हलो, हाँ जिस फॉर्माट में अभी आपने justify करा, उससे फिर हम column wise फिर से लाना चाहते हैं, तो वही तरीका बता रहा हूँ आपको, बता रहा हूँ आपको, कॉलम बजा फिर से लाना चाहते हैं, तो क्या करोगे आप, उसके लिए आप column को वापस छोटा करो, एक तो space होना चाहिए, वापस जिस side में था, उस side में लेकिया हो, और same functions को apply करो, justify का मतलब होता है, कि कॉलम का जितना बड़ा आपका कॉलम होगा, उसके हिसाब से ओ, वाट को फिट करेगा, ठीक है, तो justify अगर आप कॉलम बड़ा है, पर जब तक एक column फिल नहीं होगा, तो एक row cell फिल नहीं होगा, तो तक next cell को फिल नहीं करेगा, अगर आपका कोई cell इस से link है, बें लिंक है, अगर मैं इसको delete कर दिया, तो यहाँ पर RF हाजाएगा, तो जब आपको delete करना हो, तो delete ना करके, आपको फिली तरह से blank ही तो करना है, तो select करके clear all, इससे फैदा है क्या हुआ, क्या आपका link ब्रेक नहीं हुआ, और आपको जैसा चाहिए, इसा आगी आपके बास, हाँ, जैसे आपके बास एक report data आया, अब इसको हटाएक एक नया report बनाना है, तो साब तो करोग ना पहले, जैसे बोर्ट पे आपको लिख लेते हो, तो ब्वेट को clean बगरना पड़ता है, तो यह clean करने के list करिंश होता है, तो लोग clean करने के चक्क्रने काया करता है, delete मार द होता है सीधे, delete मार तो delete मारना में कोई हर्ज नहीं रिवान सकती हो, लेकिन problem हो ही हो दी है, कि अगर इस silk cell कोई formula या कोई चीज से link up है, तो दिक्कत हो जाएगी, तो have it में रखो, कि जब clear से, और दूसे चीज़ है, delete में भी time लगता है, अगर यह तो चलो दो चारा कर दिय आपने पास बहुत जदा है, data है, तो आपको delete में time लगेगा, तो उस case में आप clear करोगे, तो पुरी तरह से clear कर लेगा, same काम ही करेगा, लेकिन row का delete नहीं करता, row को साफ करता है, मतलब यह हुआ न, delete के मतलब हुआ कि board ही change करो, लेकि clear मतलब है कि board को साफ करो, तो clear के अंदर था, इसमें clear मतलब आता है clear format, सिर्फ formatting clear करेगा, ठीक है, तो आता है clear delete, contain, जो delete के आप काम करते हैं, delete जो हम काम करते हैं, वो काम करेगा, सिर्फ contain delete करेगा, format, format करेगा, contain, content करेगा, और comments, comment delete करेगा, जो मान लीजिए ने कि आपके पास इसमें insert करके, आपने कोई comment, comment का होता है, एक additional information होती है, वो अगर आपने डाल लगी है, तो इसको delete करने के लिए, आप clear comment कर सकते हैं, हलाकि delete आप यहाँ से भी कर सकते हैं, लेकि बहुत सारा cell मे अगर एक same comment हुआ, तो उस case में दिक्कत होता है, ठीक है, उस में दिक्कत होगा, आपने यहाँ भी insert comment कर लिया है, आपने यहाँ भी insert comment कर लिया है, तो इसको delete करके, हाँ, करना बढ़ेगा, यहाँ right click करने इसे, नहीं होता है, हो जाता है, हो जाता है, हाँ से भी हो जाता है वो एक करके सारे कमेंट हतरने ठीक है वारुज। है कि है कि सदस्न करने बड़ती तक एक स्कूर कि करके कमेंट कर सकूप करें तो वह वह अमका यहां भी पर य॥ा है ओर यह चीसे आपको याद होनी चाहिए क्योंकि आप नर्मल एक समय जो आप कोई तिकला burg Cliff was वी वी मैक को मैं आपको हर एक उप्सिल आपको पता होनी चाहिए क्या है तो इसके लिए हम इसका यूज़ करते है उसके बाद स्टार्ट करते हैं शॉर्टिंग फिल्टर करते हैं शॉर्टिंग नचे बाद स्टार्ट करते हैं शॉर्टिंग विल्टर यूर्टिंग दो इसके जर्ट से क्या है क malf incapable है एक जरप करते हैं शॉर्टिंग जर वा हैं जर्टुंग करते हैं जरsels आपके आगे बरते हैं इसमें हम शॉटिंग अन्फिल्टर आज में तो आज ब्रेक ले लिया था ठीक ऐसे वाइस पर ब्रेक नहीं थी नहीं मुट कर रखा था अब बारी आती है फिल्टर्स की सबसे पर रहे हम शॉटिंग की बात करते हैं इसमें शॉटिंग करते कि हो वह देटा को सुटिंग करने के सकते हैं इसका हम लोग सब करते हैं रिपोर्टिंग अगरा के लिए इसमाल जी नहीं से मुझे पी आड कर चाहिए तो top 5 निकालने के लिए क्या करेंगे फिर हम shorting कर देंगे ऊपर से 5 उठा लेंगे तो shorting इसके लिए उच करते हैं तो question उठता है कि short करने के लिए कुछ लोग को देखा होगा आपने क्यों data select कर लेते हैं कुछ data नहीं select करते हैं यहीं पर sorting apply कर देते हैं लेकिस सवाल में उठता है कि हम data sorting करते समें या filter या पाइवर्ट लगाते समें हम कब sorting करें कब data को select करें और कब select न करें जोरी थोरी कर सकते हैं आइकन भी कर सकते हैं custom formatting भी कर सकते हैं तो भाई हम तो 13 बहा रहा है न उच्छो को हम दब 713 दोनों बहाते हैं तो दोनों के लिए के चलेंगे सारे कलर सारे कलर सारे कलर सार्ट हो जाएंगे हां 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 अभी देखो सारे बहर जाओ तुछ लेगा आपको अब मैं इसको select कर लिया और फिर मैं अपने question उठता है कि shorting हम किस समय करें selection कब करें कब नहीं करें तो अगर आपका data में कोई भी row blank नहीं है पूरी तरह तो आपको data select करने की जरूरत नहीं है क्योंकि shorting पाइवाट filter जो चलता है किस पर चलता है control A पर चलता है control A 2003 में control A के मतलब होता था select all पूरी seat इस तरह के select होती थी but 2007 on board जो है okay control A के मतलब होता है use range जो आपके use data है उस पर चलता है जो की पकड़ता है आपका go to a special के current region से default control A के अगर दो बार control A दबाते हो then आप पूरा select करता है first time करो तो एक ही पर क्या होगा दो बार करो तो पूरा पता चलेगा तो अगर आपका बीच में कोई एक blank रह गया अब control A करोगे तो आपका यह area है blank होगा रहकिए blank कब पूरा कब पूरा ब्लैंक होगा तब कोई एक है तो कोई दिक्कत नहीं तब तो इस case में आपको selection करनी पड़ेगी अगर नहीं तो selection करनी की जरूत नहीं अगर आपने नीचे तक को कर लिया तो आपको selection पूरी selection करनी पड़ेगी तो पूरी selection करनी पड़ेगी तो पहला आपका आता है कि अगर मैं करसर यहां रख दिया और यहीं पर कर दिया अगर मुझे करना चाहता हूं फिर मन्त करना चाहता हूं उस case में इसको select करेंगे और फिर करेंगे short custom short इसका shortcut होता है LDS मुझे करना है name की हिसाब से और A to Z में ठीक है तो फिर मैं बता हूं कि name के बाद जो तो पीवन का sale आएगा ओ होना चाहिए अपका smallest largest तो पहले name आएगा फिर उसके पीवन के sales आएं तो ऐसे आप criteria अपने हिसाब से फिर कर सकती है sorting के लिए जिसके सामने suppose इस name के सामने जो value वो तर चेंज नहीं होंगे नहीं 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 जब अभी अगर यहां से data change होगा कवीता कहीं भी जाएगा तो पुरा अपना data लेके अपना रोग के पुरा data लेके जाएगा तो इसके बार अगर इसमें यहां से तो custom short इसका यूज कर सकते हो लेकि इसमें question नहीं उठता है कि अगर मेरे पास मुझे short करनी है month wise तो क्या होगा लेकि मुझे jan tab पर क्या आना है तो उस case में custom list यूज करते हैं यहां से jan tab लेकर लेकर यहीं नहीं जैसे कि मुझे name को short करना है मैं चाहता हूँ कि मेरे तीन बंदे हमेशा top तीन बंदे की sales सबसे प्रहे top पर आनी चाहिए बाकी नीचे थान नीमी चला जाए जैसे city है आप चाहते के macro city चार उपर आना चाहिए आपकी जो product है major product है उसको उपर आना चाहते हो बाकी जो नीमी चे पर नीचे चला चाहते हो तो उस case में आप खुद के custom list डिजाइन कर सकते हो यहीं पर चले आओ मैंने बोल गया यहां प्रेंटर मनी फिर एंटर नीरज नहीं जो नाम जिसको फर्स्ट में जिसकी फैले रखना चाहते हो जिस सिक्वेंस पर रखना चाहते हो यहां क्या होगा पहले कवीता आएगा टो रेंज हाओ तो तब कर सकते हो यहाँ चाहता है कश्टम लिए अड्कर लो आपको देन ओड्यक जो टीन का उयुकर देखा पहले कवीता आया भी मनी अया ठीmiyor जाय उसके बाद जो था बंकिशिटी ऑिके अस कुद के range define कर सकते हो sorting सी बली सब अपने according हम खुद के priority दे सकते हैं हाँ हाँ अब बात आती है कि sorting with color कर सकते हो ठीक है तो मैंने हाँ पर किया custom short यहाँ पर मैंने select किया name और यहाँ पर value के जगह पर मैंने बोला sell color और sell color में जितनी भी color में यूज की है उसके list बनके हाँ आगे है ठीक है मैंने yellow लेखा और इसको yellow जो colors है उसको top में रखना चाहती हो या bottom में रखना चाहती हो अगर मैं on top करू या on bottom करू हाँ एक ही color है एक ही class रखना आपको दूसरा color चाहिए तो फिर add level करो हाँ ठीक है तो उपरा आगी जदी यह sorting की जो option है sorting with color तो यह ज़िए फाइल जदी shared होगे तो भी यह काम करेगा या फिर unsared में क्यों काम करेगा हाँ सब में करेगा हाँ सब में करेगा हाँ सब में करेगा यहां पर font color font की color same font color उपा जाएगी इसके बार इसमें एक ची और है क्या कि अगर हमने condition moment में जाके कोई icon वगर use कर लिया है इसको भी हम इसके according भी shorting कर सकते है custom short p1 select कर लिया हमने बोला sell icon और फिर यहां से मैंने बोला कि यहां पर आज जाए on the top फिर add level किया तो इसमें mix up है तो मैं इसको arrange करना चाहता हूँ sell icon हमने बोला यह आज है p1 p1 के अंदर यह ठीक है बागे तीसरा तो automatic होई जाया कोई दिख्कत नहीं आगया इक ची और है कि जब कभी कभी आप short करते हो custom short में short करते हो तो यहां पर जैसे नाम आ रहा है यहां पर column A, column B, column C ऐसे आता है वो क्यों आता है कि इस check box पर click नहीं है तो आएगा उससे मैं short करोगे तो आपका heading भी उपर नीचे होता जाए तो ऐसी problem हो तो यहां पर click कर दो my data has a header आपका short कर देगा ठीक है अब short में एक बोड़े चीज़ कि कुछ ऐसे नहीं है जैसे कभीता कहीं ले लगते है कभीता में कहीं कहीं नाम जो है बड़े अक्षर में बड़े अक्षर में ठीक है तो अगर आप short करते हो तो इससे कोई फार्क ने परता है पोजिशन से short कर देता है लेकिन custom short में चाहते हैं कि नहीं questions पड़े तो यहां पर case sensitive पर क्लिक कर दो तो क्या करेगा कि पहले बड़े वला कभी छोटे कभीता को लिखेगा या बड़े कभीता को लिखेगा then small को लिखेगा ठीक है case sensitive के हम उठा से कि case sensitive क्लिक करना पड़ेगा तो mix up नहीं दिखाएगा आपको एक चीज और रहता है जैसे कि हम इसी के बात करते है जो किसी और लिमिया लेके जाते है अब मुझे shorting करनी है इस तरीके के जो इसमें sales जब से ज़्यादा है वो short हो जाए तो अभी तो जो हम short कर रहे थे top to bottom कर रहे थे और right to left करना है तो उसके लिए आप एक आम कीजिएगा heading मत select कीजिएगा उसके बाद custom short में आईए और यहाँ पर option पर जाईए और यहाँ पर click कीजिए left to right and okay फिर यहाँ पर row two के accounts करना है select कर लो बागी सारे function होई है जो कर चलते हैं ठीक है and okay row two है ना दूसार रो है ना तो left to right भी shorting कर सकते हैं पुरा चिंद किया ना ठीक है तो shorting भी कर सकते हैं तो shorting समझना आगी सर बेलकर बेलकर shorting के बाद हमाई पास next feature आता है filter का filter filter का use क्यों करते हैं जिस हम shorting को data को arrange करने लिए करते हैं तो filter का use हम करते हैं कि अगर हम कोई database में से किसी एक particular number को अलग करना है ये particular data को अलग करना है उसके लिए उसका use करते है ठीक है जैसे कि मुझे इस में से सुजीत का data अलग copy करके बाहर करना है पर सुजीत की total लेकि नहीं है जुटी का data देखना है तो अलग अलग जगह पर है तो filter से का हुआ एक अठीक जगह पर आ जाएगा तो filter लगाने के लिए भी आपको selection का वही method पर फॉलो करना पड़ेगा जो कि आपने sorting के लिए है तो उसके लिए आपको control shift L shortcut होता है उसको प्रेस कर सकते हो या फिर आप यहां filter भी click कर सकते हो या फिर आप data में जाके filter भी click कर सकते हो कि यह एक ही जैसा है filter में तीन तरह के filter होते है date filter, text filter and number filter तो एक कैसे पता चलेगा अगर column में लिखा हुआ value text है तो आपका होगा text filter अगर column में लिखा हुआ value number है तो होगा number filter and date है तो होगा आपका date filter है सबके features अलग अलगे एक general filter होता है कि आप इस check box में जो हाँ ही click करोगे ओई आएगा तो यह manually यहां से कर सकते हो same filter by color कि अगर आपके बास colors है तो color को filter कर सकते हो चाहिए icons है तो icons को filter कर सकते हो लेकि एक condition के भिहाब पर filter करना है तो उसके लिए आपको text filter जैसे equal अब इसमें कहाए कि नाम बहुत सारे है पती ने चला नाम क्या है आप हीप equal पर जाओ और नाम टाइप कर दो जैसे मैं डाल दिया M-A-N-I match करेगा उसको filter कर देगा लेकि स्टैलिंग सही होनी चाहिए तो यह case sensitive तो नहीं होगा नहीं नहीं does not equal उसको छोड़के बाकिस सब filter कर देगा begin भी जैसे इस्टैलिंग पूरा नहीं पता है मुझे मुझे हम पता है N-E वो आगे पता ही नहीं है मुझे तो begin में तका है first में वो letter match करेगा कि N-E-E है तो उसको filter के अंदर रखतेगा बाकियों को filter से बाहर करतेगा इसके first में तीन डिजिट N-E-N-E नहीं है उसी तरह से आपका end with last में बहुत कि last रखतेशल से नाम के last में T है वो दिख जाए तो एक letter एक word एक sentence अब लिख सकते हो contain मतलब की कहीं भी लिखाओ उससे मतलब नहीं मैंने यहाँ पर कर दिया M-A M लिख दिया सिर्फ अब जब लिख नहीं कि M starting में हो ending में हो कहीं भी उसका aim होगा उस पर आपको दिखा लेगा ठीक है इसके लिए custom filter में आप दो condition मैच कर सकते हो इसमें मैंने बोड़ा कि contain with M और बोड़ा कि or मैंने बोला and with T यह क्या होगा and कब होगा and कब होगा M उसके अंदर में होना चाहिए इसमें कहतम होना चाहिए लब अगर जैब आपको जब इने और किया तो अगर उसके नाम में M है उभी उठालो अगर T है तो T भी उठालो कोई एक भी हो जाए तो उठा लो या दोनों है तो दोनों उठा लो तो जो इस तरह के more condition लगाने हो तो आप यहां सी उज़ कर सकते हो filter के अंदर में उसके बाद आपके बाद आपता है number filter same number filter आप खाता है equal does not equal greater than एक particle number से बड़ा greater than equal to greater than 50 किया तो 50 हो consider नहीं करेगा less than less than between दो नमर के बीच में और साथ में यहां पर आएगा top 10 और मैं किये top 10 आपका उठा लेगा top 10 ही नहीं जो यहां number type करोगे और top उठा लेगा या फिर bottom बाटम उठा लेगा value की हिसाब से position के हिसाब से नहीं value की हिसाब से ठीक है above average मतलब कि हर एक column की default average होती है इसकी average क्या है इसकी average आपका है 49 तो above average क्या करेगा जो 49 से बड़ा होगा उठा लेगा आपको अगर below average जो 49 से छोटा होगा उठा लेगा तो इसका use कब करते हैं क्या क्या होते है कभी-कभी आपका डिफाइन नहीं होता है टार्गेट डिफाइन नहीं होता है वहाँ आपको बोला गया कि जो अच्छे सेल की उसका data देदू तो किसको अच्छा सेल मालोगे तो कुछ तो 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 डिफाइन नहीं नहीं कुछ benchmark कुछ target defined है ता को पता चला है को target से ऊच्छा ऊपर है तो अच्छे हमने बोल दिया इस greater than 50 और between के लिए भी लगा चाते है लेस देन 60 तो 50 से 60 के बीच में आज जाएगा यहाँ पर दो अलग-अलग condition कि भाई greater than 50 होना चाहिए and equal to आपका होना चाहिए 36 यह तो consider होगा है नहीं तो इसे और लगा लो तो दो ऐसे उल्टे सीदे conditions के लिए इसका यूज कर सकती हो तो number filter समझ में आगे आपको number filter कैसे यूज करोगे number filter के बाद आपके बाद ता date filter देट बिल्टे में एक तो ऐसे आपके हिसाब से month wise group यह वाइस group होगा then month wise group होगा then date then time hour minute second ऐसे group बनके है आपका ठीक है आपको बाकी महीन हाट आ ला है तो एक एक क्लिक लेकर के जबत नहीं है आप एक अठ्ठा हाट आ सकते इसको ठीक है यहाँ पर को condition जैसे date equal to एक particular date चाहिए आपको select कीजिए मैंने लिख दिया यहाँ से लिख भी सकते हो यहाँ पर select भी कर सकते हो आप एक ओही date आएगा जो आप date डालोगे before जो date डालोगे उससे पहले की date after उसके बाद की date between तो date की बीज का date इसमें आपको date manual डालने परेंगी इसके लावे यहाँ पर tomorrow एक automatic कल की date फिल्टर कर लेगा today एक आज का date आलेगा yesterday एक कल की date हो जाएगा या फिर next week this week, last week, next month, this month, last month, next quarter, this quarter, last quarter एक system date के according चल रहा है next year, this year, last year and year to date this year में क्या होगा एक complete 2014 उठा लेगा लेकि year to date में क्या होगा कि YTD, year till date कि 2001, 2001, 2014 से अभी आज तक ये date तबी धुआएगा इसमें भी condition में apply करना परेंगा नहीं नहीं कुछ select कर लो बाखे हो गया उसके बाद होता है all date in period आपके पास अगर date जो है 4 सालों के डला हुआ है, अगर आपने इसमे quarter two select कर लिया तो 44 सालों quarter two select हो जाएगा अगर आपने यहां पर कोई next quarter, this quarter करते हो तो क्या होता है कि current year का उठाता है लेकिन यहां पर जितने भी years होंगे, सारी years का month और quarter उठा लेगा आपके यहां से, तो आपको date calculate कर लेगा यह automatic आपका date calculate कर लेगा ठीक है? यह आलसी नहीं रहता है, उत्रन ज़्यदा काम करता है आपके बास काम नहीं है तो बंदा क्या आथ आलसी हो गया अब जिवाए बहुत सारे काम हैं उसको अगर सॉटकट मिल रहे हैं उसके तो अपरजिनिटी हो गई कि और ज़्यदा काम करेगा हो ठीक है? हाँ सर तो अभी आप face to face class ही ले रहे हैं हाँ दोनों बैच हो रहे हैं, यह सामने भी बैच से बढ़ा हुए हैं आपको यह बढ़ा रहा हूँ 2 in 1 होता है रहा किसे तो live class दी जाती है सर तो filter समझ में आ गया इसको आता है find, control left कर सकते हो, option में नई चीज़े होती है यहां पर, sheet, row, formula, match case, entire cell contain, तो normal चीज़े हैं कोई particular color को भी format कर सकते हैं, इस color चूच कर सकते हैं, मिन्हें पता करना है कि green color कहां पर, तो format में जाओ और fill में जाओ, color select कर लो, यह बता देगा कि यह fill color कहां पर fill है, और इस color किसी और color से replace करना है, तो replace कर दो, ठीक है, color नहीं था, कुछ और था, इससे मैंने बोला कि इसको, इस पर, format में, मैंने बोला इसको, एक color कर दे, replace all, ठीक है, यह format भी, star लगा हुआ है, format है, यहाँ पर जो format है, यह number पर देड ड़ना हुआ है, general गरो, ठीक है, इसका use कर सकते हैं, यहाँ पर color समझ में नहीं आ रहा है, तो color pick भी कर देखते हैं, अब इसमें एक चीज और sorting आपको मैंने परहाया, अब एक चीज मुझे आप बताईए, सोच के, हरीच जी आपको भी included है, मुझे इसको एक एक column छोड़ के एक column insert करना है, कोई तरीका? लाना है मुझे, लखना है, हर एक row के नीचे एक row, हाँ, हर एक row के नीचे automatic हुआ है, जितने एक एक blank हुआ है, इंसर्ट करना है मुझे, तो मुझे तो आके लिए एक एक करके आता है, shift, space, then control, plus, तो एक एक करके तो आप लोग करने आता है, ना कुछ नया चीज बताएगी पता होता है, हमारे पास थोड़ी आता, आप सोचो ना, यह जोड़ी नहीं किया है, हर कुछन आपको अपने किया ही हो, कुछ दिमाग तो लगा ही सकते हो ना, देखो, Excel को आप as a learning के purpose से नहीं, as a resource के purpose से, एक नहीं चीज, एक अनोखी चीज, हमेशे आपके बाद आनी चाहिए, और एक नहीं चीज, एक challenge को, हमेशा लेने की capacity होनी चाहिए, ठीके न, इसको बड़ी, इसकी बड़ी चीज नहीं है, simple सी word है, simple जिमाग लगाई है, कि मैं इस serial number को, serial number है, या फिर एक नया serial number में नहीं होगा तो डाल दूँगा, इसके नीचे पेस कर दूँगा, पेस कर दिया, और just like sorting, शॉर्ट करने में क्या होगा, number, इसमें क्या है कि one, दो बार है, एक खाली है, बड़ा हुआ है, ठीक है, सर, कर सकते इसका है, यूज, हाँ हो सकता है, उसके बाद आगे हम बात करते हैं कि चुछ और की, जैसे, मिझे पास एक डेटा आया, हम बोलते हैं यहाँ पे name, और city, पूने, डेली, जैपूर, इस तरह से डेटा आपका है, और फिर यहाँ पे आपका, पुने कि दाव तो, एजु आपका, हूँ, पुने कि दाव तो, हूँ, जैसे, पुने कि दाव तो, एजुआ है, जैसे का? अब इस question ने उठता है, कि मुझे इसमें एक ही चीज को ऐसे तरह से fill करना है, मेरे पास data जो आया था, ऐसे ही data आया था, अब मुझे सब के एक के नीचे fill करना है, तो इसके लिए क्लिए क्लिक करेंगा, इसके लिए मैं यहाँ पे Ctrl-A एक रेकर select कर लेता हूँ, फिर इसमें go to special, go to special select का part है, इसमें जो उत पे click करोगे, ओ एरी select कर लेता है, इसमें बोला कि जहां जब फांवा लगा हुआ है, तो वहां यहाँ select हो जाएगा, जहां जहां contains है, contain में सिर्फ number है, सिर्फ number या सिर्फ text है, तो text या error तो error select हो जाएगा, तो यहां पे ब्लैंक, त इसको select कर लिया, फिर मैं enter ना मार किये, control enter मारूंगा, यह तो समझ में नहीं आया है, अच्छा लगा लेकिन समझ में नहीं आया है, मैं ता आता हूँ, क्या होता है, कि हमने selection जब हम करते हैं, तो खोई एक sil आपका activate होता है, होता है, हम typing कर सकते हैं, के अंदर ही, अगर normal enter मारते हैं, तो सीधे नीचे आ जाता है, यह time मारते हैं, तो आगे चला जाता है, लेकिन अगर आप, इस पे control enter मारूंगा, तो क्या होगा, कि जो value आपने यहां डाला है, same value नीचे तक copy paste हो जाएगा, जितना area selected है, वहाँ वहाँ पे copy paste हो जाएगा, य कि यहां पे इसको हमने formula डाला, formula select किया, जो formula copy paste होगा, तो नीचे तक तो जाएगा, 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 अब इसमें एक question यह उड़ता है, एक नई चीज, अब मुझे मिला उल्टा होगी है, मुझे इसको उपर लेकर जाना है, कैसे same हुआ, जब control G का आप करते हो, जब go to a special जब आप करते हो, इससे blank select करोगे, तो क्या होगा, अब इस पे type होगा, इससे नीचे copy paste होगा, कैसे जाओ, करसल जाओगा, पर selection जाओगा, तो इसके दो तरीके, एक तरीका है था, अब control प्रेस करकी इस पे click कर लो, आगे activate, यहाँ पे a 24 आगिया, then इसको select करो, और control enter, ठीक है, या फिर कभी-कभी ऐसी problem होगी कि mouse काम नहीं किया, control काम नहीं किया, तो क्या होता है, कि अभी selection कर रखे होते क्या होता, d2 select है, जब tab मारोगे है, तो d3, next tab d4, तो आगे तक जाएगा, अब last आगिया, अब tab मारोगे है, कहाँ जाएगा, वापस उपर आजाएगा, तो सेम ऐसे ही, जब मैं control, यहाँ पे control g किया, तो इस लिए space, go to space, blank किया, तो a selection है, selected a है, लेकर आना पड़ेगा, तो shift हमेशा reverse का काम करता है, तो shift tab मारोगे तो ऊपर जाएगा, अब वापस shift में मारोगे तो ऊपर तो है नहीं, तो नीचे आ जाएगा, then select कर लोगा, और फिर enter, control enter सीड़े, एक को problem होती है, जब फिल्टर में जा तो problem होती है, कि आपका data इस तरीक से रखा हुआ है, और इसको आपने select करके hide कर दिया, आप copy करोगे, तो आपका पूरा data copy होता है, आप जाएगा इसे visual data copy हो, तो selection कर लो, go to a special में जाओ, और फिर यहाँ पर select करके बोलो, यहाँ पर, यहाँ पर सिर्फ बोलो, visual sales only, तो जो आपका visual है, कहीं कहीं पर होता है, जब data बहुत ज़्यादा होता है, नहीं होता है, copy, then paste, उहाँ भी है, उसमें जब आपका 55,000 से ऊपर data होता है, जब 55,000 से ऊपर data जाएगा, तब problem होती है, बस 15,000 पर इसे problem नहीं होती है, height पे तो 3 में में ज़ी problem होती है, तकि जो filter वाला काम है, वो आपका 65,000 से ऊपर data हो होता हमिया, उसमें दिकत होती है, और इसी बता है, यह रोप 10,000,000 बाइन होती है, प्रुछ से ऊपर है, खैसे होने, यह कि जो सुन्हें, यह वो सिल masa होगो है, जिसने उसका format change होदशन कुए, जो सिलम. तो तो पैंसर रजा पैंसर रजा ठीक है अब नेक्स हम बात करते हैं हमारे बात जो नेक्स ठीक है अब इसमें 2013 में नई पीचर जो आई है वो देख लिए इसमें एक आया हमारे पस अब फ्लैस्फिल अब फ्लैस्फिल का यूज है ए देख लिजे उसके लिए हम कुछ डेटा लालते हैं सुजीत कुमार मनीश सिंग नीरज नेगी मनीश इस तरके बहुत साए नाम है आपको अब सबका आपका last name first name अलगलग करने हैं इसके लिए आपके लोग क्या करते थे टेक्स्टो कॉलम करते थे तो उसके लिए एक और है आप यहाँ पे पहला मैं लिखो कुमार पहला आपने लिख दिया और मालो कंट्रोल एंटर कुछ नहीं हुआ यह कब चेंज होगा जब मैं यहाँ पर flash pull जिसका shortcut है कंट्रोल ए क्लिक करूंगा तो पुरा जाएगा उसी तरीके से मैं यहाँ पर करता हूँ सुजीत एक आपको first name लिखने बढ़ेंगे ctrl enter and ctrl e उसी तरीके से अगर आपने कुछ data number अगर मुझे से सिर्फ last two digit अलग करने मैं two five लिखूंगा और ctrl enter and ctrl e same as the date आपने लिख रखा है date में आपके पास सिर्फ month अलग करना है जहाँ लिखो jam ctrl enter and ctrl e date अलग करना है 2007 में नहीं 2007 में नहीं है ctrl enter and ctrl e ऐसे और decimal comma अब अलग कर सकते हैं ठीक है तो आपकी आज की class करते हैं कल हमारा topic है जिसमें आपको हम कराएंगे उसकन मारा कृशन सकते हैं कराहिवाब करते हैं